P2 प्रेजेंट के पोजीशन यानी वर्तमान की संपत्ति को दिखाता है कि हमारे पास क्या है, जबकि PT2 पास्ट के पोजीशन को दिखाता है कि हमारे पास पास्ट में क्या था, और F2 फ्यूचर के पोजीशन को दिखाता है कि फ्यूचर में हमारे पास क्या होगा। Hello students, I am Rajesh Shah and you are learning Standard English at C for English. आज इस वीडियो में हम P2, PT2 और F2 सीखेंगे। P2 का रूल है सब्जेक्ट प्लस हैव और हैज़ प्लस ऑब्जेक्ट। ये अमेरिकन रूल है। British रूल है सब्जेक्ट प्लस हैव और has plus got plus object. For example, I have a book, मेरे पास किताब है, और British बोलेंगे I have got a book, मेरे पास किताब है। किशन हैज कॉन्फिडेंस और Kishan has got confidence, Kishan को विश्वास है, दोनों का मतलब सेम है। British लोग हैव हैज के साथ गॉट लगा देते हैं, मतलब पोजीशन को ही दिखाता है। और हैज का प्रयोग हम he, she, it, everybody, nobody, everyone, no one और किसी एक नाम के साथ करते हैं, और बाकी के साथ हम हैव का प्रयोग करते हैं। P2 shows present possession, ये संपत्ति को दिखाता है। अब अगला टेंस देखें PT2, इसका रूल है subject plus had plus object. यहां सबके साथ हैड का इस्तेमाल होगा। For example, I had a book, मेरे पास किताब थी। किशन हैड कॉन्फिडेंस, किशन को विश्वास था। नेक्स्ट है F2, इसका रूल है subject plus will have plus object. For example, I will have a book, मेरे पास किताब होगी। Kishan will have confidence, Kishan को विश्वास होगा। Let's see more examples. I have a car, मेरे पास कार है। I had a car, मेरे पास कार थी। I will have a car, मेरे पास कार होगी। We have experience, हमें तजुर्बा है। We had experience, हमें तजुर्बा था। We will have experience, हमें अनुभव होगा। You have intellect, आप में बुद्धि है। You had intellect, आप में बुद्धि थी। You will have intellect, आप में बुद्धि होगी। My father has spirituality, मेरे पापा में आध्यात्मिकता है। My father had spirituality, मेरे पापा में आध्यात्मिकता थी। My father will have spirituality, मेरे पापा में आध्यात्मिकता होगी। He has two kids, उनके दो बच्चे हैं। He had two kids, उनके दो बच्चे थे। He will have two kids, उनके दो बच्चे होंगे।
My mother has honesty, मेरी मम्मी में ईमानदारी है। My mother had honesty, मेरी मम्मी में ईमानदारी थी। My mother will have honesty, मेरी मम्मी में ईमानदारी होगी। She has faith in God, उन्हें भगवान में विश्वास है। She had faith in God, उन्हें भगवान में विश्वास था। She will have faith in God, उन्हें भगवान में विश्वास होगा। काउ हैज़ फोर लेग्स, गाय की चार टांगें होती हैं। काउ हैड फोर लेग्स, गाय की चार टांगें थीं। Cow will have four legs, गाय की चार टांगें होंगी। It has a tail, उसकी एक पूंछ है। It had a tail, उसकी एक पूंछ थी। It will have a tail, उसकी एक पूंछ होगी। Sita and Ram have creativity, Sita और राम में रचनात्मकता है। Sita and Ram had creativity, Sita और राम में रचनात्मकता थी। Sita and Ram will have creativity, Sita और राम में रचनात्मकता होगी। बोथ हैव राइचसनेस, दोनों में पवित्रता है। बोथ हैड राइचसनेस, दोनों में पवित्रता थी। बोथ विल हैव राइचसनेस, दोनों में पवित्रता होगी। Most of the people have problem, ज़्यादातर लोगों को परेशानी है। Most of the people had problem, ज़्यादातर लोगों को परेशानी थी। Most of the people will have problem, ज़्यादातर लोगों को परेशानी होगी। Least of the people have patience, कुछ लोगों में धैर्य है। Least of the people had patience, कुछ लोगों में धैर्य था। Least of the people will have patience, कुछ लोगों में धैर्य होगा। They have courage, उनमें हिम्मत है। They had courage, उनमें हिम्मत थी। They will have courage, उनमें हिम्मत होगी। Everybody has mind, हर किसी में दिमाग है। Everybody had mind, हर किसी में दिमाग था। Everybody will have mind, हर किसी में दिमाग होगा। Nobody has time, किसी के पास समय नहीं है। Nobody had time, किसी के पास समय नहीं था। Nobody will have time, किसी के पास समय नहीं होगा। आप भी इसी तरह प्रैक्टिस करिए। I say, we say, you say, my father, he, my mother, she इत्यादि से आप सेंटेंस बनाइए and you will see great change in your English because practice makes you perfect.